साल 2023 खतम होने को है ये साल कई प्राकरतिक आपदाएं लेकर आया जहां भुकम से फैली तभाई का सबब बना वहीं तुफान ने अफ्रीकी देश लीबिया को छग जोड दिया इसराइल और हमास की चंग के लिए भी ये साल याद किया जाएगा इसे साल पड़ोसी देश पाकिस्तान में इमरान खान के समर्थकों ने देश में हिंसा और तोड़ फोड की और इमरान को भी चेल जाना पड़ा वहीं अमेरिका के पूर्व राश्पती डोनल्ड ट्रम्प को भी कई अदालत सम्मंदी परेशानियों का सामना करना पड़ा लिखे गए थे इसके बाद 17 जनवरी को भी इसी तरह की घटना एक हिंदू मंदिर में हुई 15 दिन के अंदर तीसरी बार उस्टेलिया के विक्टोरिया प्रांथ में एक मंदिर को निशाना बनाया गया दिवारों पर भारत विरोधी नारे लिखे गए अब बात करते हैं इसराइल हमास चंग की साल 2023 की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक है इसराइल और हमास की चंग 7 अक्टूबर को आतंकिस संगटन हमास ने इसराइल पर तीन ओर से सोरदार हमला किया इसके बाद इसराइल ने भी चवाब दिया इस जंग में अब तक 18,600 से भी जादा लोगों की मौत हो चुकी है जब इमरान खान पहुचे जेल पूरु परदान मंतरी इमरान खान को 2023 में पाकिस्तान की एक स्पेशल कोर्ट में अलकादी ट्रस्ट से जुड़े भरष्टाचार की एक मामले में 14 दिन की नियाएक रासत में भेज दिया इमरान खान तोशा खाना ब्रष्टाचार मामले में भी दोशी करार दिये जा चुके हैं और 5 अगस्से ही जेल में बंध है अब बात करते हैं बर्मिंगम शहर हो गया दिवालिया साल 2023 के सितंबर महीने की शुरुवात में एक ऐसी खबर आई जिसने दुनिया के ध्यान अपनी और खीजा ब्रिटेन का दूसरा सबसे बड़ा शहर बर्मिंगम दिवालिया हो गया अब बात करते हैं पूर्व अमेरिकी राश्टपती डोनल्ड ट्रम्प के दोशी करार होने की डोनल्ड ट्रम्प अमेरिका के इतिहास में पहले पूर्व या मौजूदा राश्टपती हैं जिन्नोंने अपरादिक मामलों का सामना किया अट्लांटा की एक अदालत ने इस साल 14 अगस्ट को टरंप और 18 अन्य लोगों को 2020 के राश्टपती चुनावों में थोकाधडी करने का दोशी माना टरंप ने सरेंडर किया, पुलिसों ने जेल ले गई, जहां उनका मक्षोट लिया गया टरंप अमेरिका के पहले ऐसे राश्टपती बन गए हैं, जिनका कैदियों की तरह मक्षोट लिया गया है अफगानिस्तान ने भारत में दूतवास पंद किया, 24 नुममर को अफगानिस्तान ने अचालक एलान किया तो भारत में अपने दूतवास को बंद कर रहा है, अफगानिस्तान ने पॉलिसी में बदलाव को इसकी वज़े बताया न्यूजिलेंड की पी-म जैसिंडा का इस्तिफा, इस साल की शुरवात में 19 जनवरी को न्यूजिलेंड की प्रधान मंत्री जैसिंडा अर्डन अचानक से इस्तिफा देने का एलान करके संसनी फैला दी जसिंडा की इस्तिफ़े से जादा उनके इस्तिफ़ा देने की वज़ा साध़ दिल्चस्थ थी उन्होंने पार्टी की साराना कॉक्स मिटिंग में कहा कि उनके अंदर अब काम करने के लिए उर्जा नहीं बची है अब इस्तिफा देने का समय है तुर्की सीरिया में भुकम से तबाही लीबिया में बार से तरही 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 छे फरवरी को 37 तुर्की और सीरिया में एक के बाद एक दो भुकम के छटकों ने सबर्दस्क तबाही मचाई रिक्टर स्केल पर इनकी तीवरता 7.8 और 7.6 मापी गई थी इस प्राक्रितिक आपदा में 50,000 से जादा लोगों की मौत हो गई वहीं इसी साल सितंबर में अफरीकी देश लीबिया में तुफान और बार ने भयंकर तबाही मचाई बार में 2300 लोगों से जादा की मौत हो गई और 10,000 से जादा लोग लापता हो गई तुफान की वज़े से दोन अदियों के बान तूट गये जिससे पानी शेहर में खुच गया और सैकडों घरों और लोगों को अपने साथ बहा ले गया चीन में भुकम के जोड़दार जटके चीन में 18 दिसंबर सोमवार देर रात आये भुकम में अब तक 116 लोगों की मौत की जिंगपिंग लगातर तीसरी बार राश्टपती चुने गए 69 साल के जिंगपिंग तीसरी ट्रम के साथ ही चीन के सबसे लंबे वक्त तक रहने वाले राश्ट परमुक बन गए हैं तीसरी बार राश्टपती बनने के बाद शी जिंगपिंग ने चीन में 4 दशक पुरानी परंपरा को तोर दिया